तो आज कि हमारी इस online class में हम आपके साथ बादशित करने जा रहे हैं लूप में आपको फोर लूप परहा दिया था राइट पर लूप कैसी यूज के आता है हम फोर में फोर के दो पार होते हैं एक फोर आई हमने आपको परहाया था इसमें हमने बताया था कि आई इक्वल ट टेन टेन टू एलेवन जो भी है आप एक स्टार्टिंग टू एंडिंग तक चले थे अब बात करते हैं फोर इच का इसके लिए छोटा सा एक छोटा सा में करना चाहते कि हमने यहां पर कुछ टाइब किया हुआ रहे हैं ऐसी कुछ ऐसी लेटर में टाइब कर दिया मुझे को आपर लेटर में करना है कैसे करेंगे करने आपको करने जाएंगे तो आपको लगेगा फॉसिंट कि इस चीज पर आप जाते हैं यहां हम एक सब्जेक्ट लिखते हैं सब्जेक्ट और मैं देदिया यहां पर मालेजी लूप अंडर्सकोर टू ब्राइकेट ओपन क्लोज और हमने यहां पर लिखा कि दिम आर एज रेंज अब यहां पर हमें एक वेरेबल लिया कि आर एक रेंज है फिर लगाया कि फोर एच आर इन सेलेक्शन ठीक है नेक्स्ट आर और यहां सिंपल सा आर डॉट वैल्यू इक्वल टू यू केस आर डॉट वैल्यू कि कैसर अब मैं इसको रन करूंगा तो हो गया सब हमने सिलेक्शन कर दिया हम स्लेक्शन के जगापे हम दे सकते हैं कि A1 से लेके E7 यहां सिलेक्शन के जगापे कि रेंज ए वं से E7 लेकिν फिर वी खिल़ वेंगे जड़ा ही control Z हो गया अब मैं यहां पर अगर इसको इनके जगावते selection कर दिया तो क्या होगा selection करने के बाद अब जिसे कि मैंने यहां पर सुजीत लिखा रवी लिखा कवीता लिखा और इसको select करेंगे और micro में जाके run करेंगे और run करने के बाद क्या होगा just यहां पर run करेंगे और हो जाएगा अपको लोग सवाल पुछते हैं सर मैं चाहता हूँ कि type होती ही हो जाए तो उसके लिए हमें event micro programming करना पड़ेगा क्या सर अब क्या होता event मैं को चोड़े एक्जम्पल दे दें तवाम को ठीक है जैसे कि मैंने यहां पर ले लिया वर्कशीट और यहां पर लिख दिया हमने change change किसका target उपर आप देख पा रहे हैं कि यहां पर क्या हो गया by well target as a range जहां type करूंगा और क्या हो जाएगा target हो जाएगा तो simple सामें करना है कि target डॉट वैल्यू इक्वल टू यू केस टारगेट डॉट वैल्यू अब यहां हम लिखते हैं पूजा मोहन इंदर हुजा रहे है सर तो एक इस पर हुआ इवेंट मैक्रो प्रोगांगी पर हुआ है यह एवेंट में क्या इवेंट हो सब्सक्राइब नॉमली मैक्रों बनाते तो उसको आप मैक्रों में जाकर रंड करना पड़ता है ला या किसी बटन पर क्लिक करके या सौटकट बनाया हुआ है तो सौटकट पर क्लिक करके निट टूरन लेकिन यहां पर क्या होता है कि आपने एक अबजेक्ट लिया कि जाओ वर्क चेंज पर मेरा माक्रों तो यह आप इसको कभी भी रण नहीं अब आपके होगा कब जब किसी वैलू पर चेंज होगा किसके अंदर इस पर मतलब यह है कि पर्टिकुलर किसी शीट पर जाके फिर हम यह कर सकते हैं चेंज ऐसे करके हैं ना जी जी हो गया ऑपजेक्ट हो गया म समझ गया है अच्छा और यह बनाया कैसे आपने एक्शन मतलब की उपर से सेलेक्ट करना है यह वर्क बुक और वरक्षीट यहां पर बताऊंगा इसके लूप के बाद यहीं चैप्ट कर आने वाली है तो सबर किसे आएगा अभी मतलब इसमें क्या सर इसके अंदर में कोई कि ऐसा ऊप्षिन होता है कि जैसे हम ने इसमेंने लिखाशो क्या केप में और उसमें प्रॉपर में हो स्में हो वाराकी स्मॉल में हो जांके इसम में प्रॉपर यहीं होता है यह उतर लोग की हूप thee यहां chilli के दूट-आस इसका इसकी सऐस nettet एके एक्सानम अनु लगा सकते हैं समझें लाइक बता दू क्या एक बार दिखा दिए चल जाएगा तो यू के जगह पे यू के समने डाला है ला इसके जगह पे होगा अप्लिकेशन डॉट वर्कशीट फंक्शन डॉट प्रोपर और प्रोपर में आर्ट डॉट वैल हो गया अब इसको मैं सेलेक करूँ और सेलेक करके रन कर देता हूँ एक मेट आट डॉट वैलूट टू रण किया मैंने कि नहीं वह सॉरी सॉरी सीट्थी था सीट्थी तो अल्लेडी कैप्स लगा हुए ने सर्थ उसमें कोडिन लगा हुए ने का अपर कर देगा पूजा मोहन प्रोपर है ना पूजा सिंह तो आप इस प्रोपर अपर पर ध्यान मत दीजिए आप ध्यान दीजिए जितने में more than 50 है उसका लिस्ट सी कॉलन में बन जाए और मैं इसमें एक चीज़ है कि ऐसा कुछ करना चाहता हूं कि जितना मैं स्लेक्ट करूं उतना ही रण होना चाहिए इसको लूप से कर सकते हैं पर यहां क्या होगा कि लूप इस देलिमिटेड की पूरा करना है या एक से दस करना मैं चाहता हूं कि यूजर जितना स्लेक्ट किया उतने पर भी मेरा प्रफॉर्म होना चाहिए समझ गया है तो यहां पर लगाएंगे हम सब्जेक्ट लूप अंडर्सकोर टू ब्राइकेट ओपन क्लोज लूट टू नहीं थिरी हो जाएगा ना ओपन क्लोज और यहां दें और करेंगे कि फूर इच आर इन सेलेक्शन और यहां देंगे नेक्स्ट आर अब यहां पर कंडीशन होगा कि एफ आड़ डॉट वैल्यू इस ग्रेटर दें फिप्टी दान रेंग ची 65,000 डॉट अंद एक्सेलेश अफ डॉट अपसेट वन कॉमा जीरो डॉट पेस्ट इस चली यहां पर डॉट वैल्यू ऑगा डॉट वैल्यू इवकल तो और डॉट वैल्यू तो मैंने जितना area select किया है अब उतनी area के data उठाके हाँ डाल दिया तो कहने के मतलब है कि जब हम for each loop लगाते हैं तो उसमें क्या होता है कि particular selected area या एक selected range जो आपने यह डाला हुआ है उसी पे चलता है जैसे मैं चाहता है अब इसमें जोड़ी है कि range cell पर ही चलेगा एनी टाइप दा ऑब्जेक्ट जिसे कि माने सीट हो गया हम चाहते हर और शीट का नाम चेंज हो जाए तो यहां हम फोर इच लगा सकते हैं कि सब्जेक्ट लूप अंडर्सकोर थ्री ब्राइगेट ओपन क्लोज थ्री नहीं फोर होगा न तो यहां पर हो और यहां हम देते हैं कि डीम आर एजे वर्क शीट ठीक है जर्क और फिर यहां देते हैं कि फोर एच आर इन एक्टीव वार्क बुक्स बुक्स सरी बुक्स नहीं होगा है एक्टीव वार्क बुक्स डॉट शीट और नेक्स्ट आर और यहां पर हमने कर दिया कि आर डॉट नेम नहीं हो रहा है इक्वल टू डेटा आई अब आई क्या है तो आई इक्वल टू आई प्लस वान सिक्वेंस होगा क्योंकि इसमें सिक्वेंस नमर नहीं है न इसलिए अमें इसको रण करता हो आई एक मेंट वर्क बुक सीथ होगा वर्क शीट ना होगा हम भी गलती कर देते हैं वक्षीट वक्षीट होगा शीट नहीं होगा यह वक्षीट होगा यह था ग्रवड क्यों हो रही है अब चाहिए एक छोटी सी प्रब्लम हो गई थी ऊपर में बॉक्षीट मैं हमें से उस्ट होगा शिखाता हूं। थी के लिए हं तो हमने हाँ पे कर गया वर्क शीट और जितने से सब पर वक्षीट अब करे का आप लगा लूप का फॉर्मूला तो इसके जगह पे आप इस शीट का इस्तिमाल कर सकते हैं इसका इस्तिमाल कर सकते हैं समझें तो फोर्ट इच से लग समझना आगिया कि फोर्ट इच वर्क क्या करता है कुछ एक्जांबल बनांके देखने पड़ेंगे तो एक्जांबल बनांके देखिए क्योंकि बहुत इंपोर्टेंट है आगे चाल के फंक्शन में आपको बहुत जड़ा वर्क करें आप जहें इसको एक बार खुश्से बना के देजिए और मुझे पांसे एक्जांबल बताईए ठीक है ठीक है कल हम बात करेंगे फोर इच लूप के बारे में फुरसरी है फोर डू लूप डू लूप के बारे में बात करेंगे ठीक है